Hello and welcome to Poonam's kitchen. आज की recipe है paneer pakoda. बहुत ही सिंपल तरीके से ये पनीर पकौड़ास बनाए हैं। एक बर्तन में लिया है मैंने बेसन, उसमें डाल दिया है नमक, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी बेकिंग सोडा। पानी डालकर मिला देना है। इस तरह से pakora फ्राई करने के लिए बेसन तैयार करना है। ये मैंने पनीर के छोटे पीसेस काट दिए हैं। अब पनीर के पीसेस को बेसन से कोट करके गरम तेल में फ्राई करना है। पनीर ऐसे ही खाने में टेस्टी एंड हेल्दी होता है, उसमें ज़्यादा मसाला ना डालें। तेल को पहले पूरी तरह से गरम होने देना है। गैस की फ्लेम को हाई रखना है। ये रेडी है paneer pakoda. ये खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। इसे ऐसे खा सकते हैं, चटनी या सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। Like, share and subscribe. Thanks for watching.